अपने loops वाले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से हम लोग for loops का इस्तमाल करते हैं, while loops का इस्तमाल करते हैं आज हम लोग देखेंगे कि for loops को array के साथ किस तरह से इस्तमाल किया जा सकता है सबसे पहले हम लोग एक normal for loop को देखेंगे यह देखेंगे किस तरह से array की length property के इस्तेमाल करके हम लोग for loop को for appropriate number of times चला सकते हैं फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे किस तरह से और for loop के variants को arrays को manipulate करने के लिए हैं इसके elements को display करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है चलते हैं वीडियो स्क्रीन में and let's get started looping की बात करेंगे इस वीडियो के अंदर arrays can be looped through using classical javascript for loop और through some methods discuss below ठीक है तोच कमेंट्स आ रहे थे किया रैपलेड में आप रैपल बनाते हुए दिखा नहीं रहे हो तो मैं आपको रैपल बनाके भी दिखा देता हूं यार सिंपल है मैं वह स्किप कर रहा था था कि आप लोगों को आप लोग का time बचे थोड़ा सा ठीक है इतना भी time नहीं बचेगा तो ठीक है चलेगा यार ठीक है array loops ठीक है तो यहां पर मैं create रैपल पर क्लिक करूंगा और रैपल बन जादी है बहुत सिंपल है ठीक है यह मैंने किया ठीक है अब मैं क्या करूंगा यहां पर लिखूंगा एक for लो मैं लिखूंगा for और मैं लिखूंगा let i is equal to zero ठीक है let i is equal to zero मैं लिखूंगा और लिखूंगा i यहां पर semicolon लगता है याद लखना आप लोग i is less than num.length ठीक है और i++ ठीक है अब देखो मेरी बात थोड़ी सी अजीब सी लगी आप में से कहीं लोगों को बट इसको रटलो ठीक है इसको रटलो इसको रटलो का मतलब क्या है कि बार पर आपको ना लूब तो समिलर होता है let i is equal to zero zero से start करो length तक जाओ तो क्या होगा less than लगाओगे तो यह actual length minus 1 तक जाएगा इस केसमें कहां तक जाएगा यह 3 2 5 है 0 से लेके 4 तक जाएगा वही हम चाहते ठीक है और अगर आप यहां पर console.log और इसके बाद num i लगाओगे इस तरह से तो आप access कर सकते हो elements को simple सी बात है ठीक है दूब लोग यहां पर देखो 3 54 1 2 4 आपको print होकर मिल चुका है ठीक है यही काम थोड़ा और आसानी से किया जा सकता अब मान लोगी मैं क्या चाहता हूं कि हर array element के लिए मैं print करना चाहता हूं num i multiply by num i तो मैं क्या करूँगा मैं simply for each loop चला द देता हूं एक function चला दूँगा तो for each के अंदर मैंने डाल दिया एक function ठीक है जो की हर array element के लिए चलेगा और अब मैं आपर लिख दूँगा console.log element into element ठीक है और मैं यह चीज़ करूँगा तो आप लोग यहां पर देखो कि इसका square print वाफिर इसका square print वाफिर 1 4 16 प्रिंट हो बहुत ज़्यादा help करता है जब हम react apps बना रहे हैं अपनी बहुत ज़्यादा help करता है जब हम लोग बनाते हैं किसी पी तरह की web application javascript की साहित से बहुत help करेगा यह आप लोगों को ठीक है तो यह जो है आप लोगों को पता होना चाहिए कीस तरह से काम करता हूं मैं आप ल का.from और for of और foreign loop बताना चाहता हूँ ठीक है तो for of loop किस तरह से काम करता है foreign loop किस तरह से काम करता है और array.from किस तरह से काम करता है यह पहले समझ लेते हैं ठीक है तो देखो क्या होता है कि मान लो आपके पास एक html collection है अब आप में से लोग ड़ जाओगो तो मैं उसमें for each loop नहीं चला सकता मुझे उसमें array.from चलाना पड़ेगा तो array.from क्या करेगा उस html collection में से मुझे array बना करते देगा अब देखो जो भी मैं अभी करने वाला हूँ आप लोग के लिए वो आप बिल्कुल भी ऐसा मत समझना कि अगर आपको समझ नहीं आता है तो डरना मत बिल्कुल भी बड़े मैं कुछ करके दिखा रहा हूँ आप लोग को यहाँ पर dom के साथ manipulation करके दिखाऊंगा ठीक है यह website एक random सी website मैंने ले लिए है इसमें मुझे बहुत सारे elements दिख रहे है with class with class footer ठीक है मालो यह class है मेरी ठीक है article header ठीक है यह मेरे पास यह class है फिर मैं इस वाले element को लेता हूँ और मैं यहाँ पर करूँगा क्या कोई भी एक class ले लूँगा मैं कोई भी simple से class देना चाहता हूँ मालो मैंने यहाँ पर यह वाली class ले लिए ठीक है यह ले ली मैंने ठीक है अब मैं क्या करूँगा मैं आपर लिखूँगा document dot अब देखो मैं आपको फिर से बता रहा हूँ आप बिल्कुल भी डर ना मत अगर आपको नहीं बता ही methods क्या है document dot get elements by class name तो मैं आपको बताता हूँ यह method क्या करता है कि सारे elements को ले लेगा और क्या मुझे देगा मुझे एक html collection return करके देगा यह कहरे हैं नहीं है html collection है अब मालो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कुछ इस तरह से let a is equal to this तो a क्या है अगर मैं आपर type of a करूँ तो एक object है लेकिन what kind of object html collection अगर मैं a.forage करूँ यहाँ पर तो आपको मिलेगा a.forage is not a function क्योंकि एक array नहीं है तो मुझे इसको एक array में convert करना पड़ेगा तो हम क्या करते हैं यहाँ पर array.from करते हैं पहले और फिर उसके बाद इसमें forage करेंगे तो जब मैं array.from एक करूँगा तो यह अब एक array बन चुका है यहाँ पर यह array नहीं थे यहाँ पर html collection थी यह example है इसको भूल जाओ भी जो मैंने बताया ज्योंकि मैं नहीं चाहता आप लोग confused हो बस उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो लोग कहेंगे कि array.from कहां use करेंगे ठीक है तो use to create an array from any other object ठीक है कोई ऐसा object जिसका array बना जा सकता है हम use करते है array.from अब मैं आप लोग को यहाँ पर array.from का एक और example बताऊँगा ठीक है मैं आप लिखूँगा let name is equal to Harry ठीक है और इसके बाद मैं लिखूँगा array.from name ठीक है और यहाँ पर मैं लिख दूँगा let arr is equal to और इसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूँगा मैंने आप लिख दिया let arr is equal to array.from name अब मैं console.log arr लिखूँगा बाइद आप control enter मार सकते हो applet में चलाने के लिए ठीक है तो ज़रूरी निया आपको run पर क्लिक करो मैं run पर क्लिक करता हूँ ताकि आप लोग को बता चले कि मैंने run किया है ठीक है और लोग कहते है क्या किया कैसे run हो गया automatically जादू चल रहा है नहीं जादू नहीं चल रहा है यहाँ पर वाला कोई जादू नहीं है run मैंने यहाँ पर चलाया तो आप देख सकते हो कि एक array बन गया इस string से तो array.from क्या कह रहा है कह रहा है कि एक array बना दो from this string ठीक है यहाँ फिर from this html collection ठीक है अब यही आप समझो array के लिए ठीक है num पर चलाऊंगा और आप लोगों दिखाऊंगा ठीक है मैं आपर for of चलाऊंगा पहले ठीक है मैं simply क्या करूँगा मैं आपर लिखूँगा for let i of क्या i of num ठीक है और simply क्या करूँगा console.log इस array के elements print होकर आगए 3, 5, 1, 2, or 4 ठीक है which is great यार ठीक है तो for of loop एक shortcut तरीका है किसका array items को access करने का कौन इतना बड़ा for loop लिखेगा यार इतना बड़ा for loop कौन लिखेगा i is equal to 0 फिर i less than num dot length फिर semi color लगा हूँ मैं फिर i plus plus इतना type किसके पास है आप simple ये shortcut इस्तेमाल करो और यो बहुत important है क्योंकि ये हम लोग बहुत जादे use करने वाले है फिर इसी का एक छोटा भाई होता है for in ठीक है जो कि शाहरा आप जादे use भी ना करो ठीक है आप इसके output पर देहन देना ठीक है तो इसका output 0 से लेकर 4 तक आ रहा है ठीक है अब ये क्या करता है देखो objects में क्या करता था ये समझो for in क्या करता था objects में keys को देता था हमको ठीक है क्या देता था keys देता था तो array के अंदर भी keys होती है ठीक है अब वो क्या होती है 0,1,2,3,4 ठीक है चुकि array का object ही होता है ठीक है बस arrays की key दिखती नहीं है ये आप एक object की तरह समझ लो 0,3 1,5 यानि की 1 है value 5 है key 2 है और value 1 है key 3 है value 2 है key 4 है value 4 है 0,1,2,3,4 ठीक है इस element को इस array के element को तो मुझे नम आये करके करना पड़ेगा ठीक है तो ये वाला loop ज़्यादा convenient है अगर आप लोग array के elements को brand करना चाहते हो but for in भी आपको पता होना चाहिए कि किसी ने अगर चला दिया आपके सामने for in तब आप ये ना पूछो कि या ये कैसे हुआ ये तो मुझे आता ही नहीं है ठीक है I hope कि आप लोग को मज़ा आया और I hope कि आप लोग समझ गया array.form कैसे काम करता है for of कैसे काम करता है for in कैसे काम करता है for each कैसे काम करता है और यह वाला loop तो आपको दीखेगा ठीक है, बहुत ज़़ादा दीखेगा क्यों, यह पहले यही loop इस्तेमाल होता ठीक है पुराने code में आपको यही वाला loop मिलेगा ठीक है, बहुत सारा code जो लिखा गया है लोगों के दवारा वो पुराना code है पुराना JavaScript code और सारे लोग प्रिफर करते हैं इस लूप को for some reasons ठीक है तो ये लूप भी अगर आपको code base में दिखता है कैसे code base में दिखता है जिसको आप लोग maintain कर रहे हो तो don't get surprised आप लोग को अब सारे लूप साते हैं आपको classical for loop आता है आपको for off आता है, foreign आता है ठीक है, तो आने वाले वीडियोस में मैं filter रीडियोस के बारे में करेंगे हम लोग और कुछ practice questions भी solve करेंगे उसके बाद वाले वीडियो में अगर आपने ये playlist access नहीं करी अभी तक तो यार अभी के अभी इसको book mark करो यहां क्लिक करके और यहां क्लिक करके इसको save कर लो, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि यार जल्दी जल्दी डालो वीडियोस तो देखो यार, मैं एक चीज़ यहां पर ensure कर रहा हूँ quality, अगर quality नहीं है वीडियोस में, मैं वीडियो 10 दिन तक course रखा है कि यार, इस course के अंदर सब कुछ आप लोग को देखने को मिलेगा, I hope you understand और I hope कि आप लोग इस बात को समझते हैं कि मुझे अपने regular schedule में से time निकाल कर इन वीडियोस को बनाना होता है, इसकी मज़े से शायद थोड़ा बहुत लेट हो जाए, but I am trying my best to finish it as soon as possible, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time